Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज की जो वीडियो है उसमें Current Affairs का हम लोग 25 क्वेश्चन का एमसीक्यू टेस्ट लगाएंगे और ये आपको 69 BPSC CDPO या फिर ऑल स्टेट पीसीएस एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और ये Current Affairs की जो सीरीज चलाई जा रही है ये आज तीसरी वीडियो है। अगर आप पहली बार इसी वीडियो को देख रहे हैं तो प्ले लिस्ट में जाकर उन दोनों वीडियो को भी जरूर देख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन है पहला कि तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस की शुरुआत कहाँ हुई है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, अहमदाबाद में। तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 27 जनवरी से 31 जनवरी 2023 में ये गुजरात के अहमदाबाद के साइंस सिटी में शुरू किया गया। इसमें बाल वैज्ञानिकों, जाने माने शिक्षकों, मूल्यांकनकर्ताओं और सरकारी अधिकारियों सहित 1400 से अधिक प्रतिनिधि सम्मेलन में भाग लिया। देश भर के 850 से अधिक छात्र इस सम्मेलन में अपनी अनूठी परियोजनाओं का प्रदर्शन किया। पुस्तक the poverty of political economy how economy abandon the poor के लेखक कौन हैं? आंसर है इसका ऑप्शन बी, मेघनाथ देसाई। प्रसिद्ध ब्रिटिश अर्थशास्त्री मेघनाथ देसाई ने the poverty of political economy how economy abandon the poor नामक किताब लिखी है। किस राज्य सरकार ने लाडली बहना योजना की घोषणा की? आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश की सरकार ने। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सीहोर जिले के बुधनी में लाडली बहना योजना शुरू करने की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि प्रदेश की सभी पंथ, जाति और धर्म की महिलाओं को हर महीने एक हजार और साल के बारह हजार रुपये दिए जाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक प्रदर्शनी और सम्मेलन प्लास्ट इंडिया 2023 ये कहाँ आयोजित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक प्रदर्शनी एवं सम्मेलन प्लास्ट इंडिया 2023 का ग्यारहवां संस्करण नई दिल्ली में शुरू किया गया। केंद्रीय बजट 2023-24 में रक्षा मंत्रालय ने कितने करोड़ रुपए का आवंटन किया है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, पाँच दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए का। केंद्रीय बजट 2023-24 में पिछले साल की तुलना में उनहत्तर लाख करोड़ की बढ़ोतरी करते हुए पाँच दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपया आवंटित किया गया, जो भारत सरकार के कुल बजट का तेरह दशमलव एक आठ प्रतिशत है, जबकि पिछले साल यह राशि पाँच दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपये था। केंद्रीय बजट 2023-24 में देश में कितने पर्यटन स्थल को विकसित करने की घोषणा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा की गई?
आंसर है ऑप्शन डी 50 स्थल को। केंद्रीय वित्त एवं कारपोरेट कार्य मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन ने 1 फरवरी 2023 को संसद में केंद्रीय बजट 2023-24 पेश किया, जिसमें कम से कम 50 गंतव्यों का चयन किया जाएगा और गंतव्य को एक संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा। महिला सम्मान बचत पत्र, महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आंसर है ऑप्शन डी, इसमें सभी कथन सत्य हैं कि यह one time saving saving scheme है। इस योजना में दो साल के लिए साढ़े सात फीसदी तय ब्याज मिलेगा। इसके लिए अधिकतम जमा राशि दो लाख रुपए तय की गई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट 2023-24 में महिलाओं के लिए नई बचत स्कीम का ऐलान किया। इसका नाम महिला सम्मान बचत पत्र बचत प्रमाण पत्र है। यह वन टाइम सेविंग स्कीम है। इस योजना में दो साल के लिए सात दशमलव पाँच फीसदी तय ब्याज मिलेगा। महिला या लड़की के नाम से यह डिपॉजिट किया जा सकता है। इसके लिए अधिकतम जमा राशि दो लाख रुपए तय की गई है। केंद्रीय बजट 2023-24 में सप्तऋषि अवधारणा के तहत कौन सी प्राथमिकताएं निर्धारित की गई है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, समावेशी विकास, बुनियादी ढांचा और निवेश, निहित क्षमताओं का विस्तार। बजट की सात प्राथमिकताएं निर्धारित की गई है जिसमें जिसे कि सप्तऋषि नाम दिया गया है और इसमें शामिल है समावेशी विकास, आखिरी व्यक्ति तक पहुंच, अवसंरचना एवं निवेश, निहित क्षमताओं का विकास, हरित विकास, युवा शक्ति तथा वित्तीय क्षेत्र। किस देश के ऐतिहासिक केंद्र और बंदरगाह शहर ओडेसा, सिटी ऑफ ओडेसा को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, यूक्रेन के। हाल ही में यूक्रेन के ऐतिहासिक केंद्र और बंदरगाह शहर ओडेसा को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल किसे घोषित किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, यायातसो झील को। यायातसो झील लद्दाख में 4820 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जिसे पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है। हाल ही में यायातसो झील को जैव विविधता अधिनियम के तहत लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। भारत ने किस देश के साथ M Q nine B Predator armed drone का सौदा किया है?
आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका के साथ। भारत और अमेरिका तीन अरब डॉलर से अधिक की लागत वाले M Q nine B Predator arm drone के लिए सौदा किया है। भारत को इससे वास्तविक नियंत्रण रेखा और हिंद महासागर के आसपास अपने समग्र निगरानी तंत्र को मजबूत करने में मदद मिलेगी। अमृत पैक्स 2023 का संबंध किससे है? आंसर है ऑप्शन बी, डाक टिकट प्रदर्शनी से। भारतीय डाक दिल्ली के प्रगति मैदान में 11 से 15 फरवरी तक राष्ट्रीय डाक टिकट प्रदर्शनी अमृत पैक्स 2023 का आयोजन किया। इसमें भारत के इतिहास, संस्कृति, कला और विरासत को उजागर करने वाले कार्यक्रम को आयोजित किया गया। विश्व कैंसर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, 4 फरवरी को। विश्व कैंसर दिवस हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। यह दिवस लोगों को इसकी रोकथाम, जल्द पहचान और उपचार के बारे में शिक्षित और प्रेरित करने के लक्ष्य को हासिल करने के लिए मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस 2023 को close the care gap theme के साथ मनाया गया। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने चार जनवरी दो सॉरी चार फरवरी 2023 को किस स्थान पर इफ्को नैनो यूरिया प्लांट का शिलान्यास किया? आंसर है ऑप्शन सी, देवघर में। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने झारखंड के देवघर में विश्व के पहले इफ्को नैनो यूरिया प्लांट के पांचवें संयंत्र का भूमि पूजन और शिलान्यास किया। साथ ही नैनो यूरिया की देवघर इकाई बनने से यहां प्रतिवर्ष लगभग छह करोड़ तरल यूरिया की बोतलों का निर्माण किया जाएगा। तटवर्ती इलाके में मैनग्रोव के वनों के संरक्षण के लिए वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2023-24 में कौन सी योजना लाई है? आंसर है ऑप्शन बी, मिष्टी योजना। मिष्टी योजना का प्रमुख उद्देश्य समुद्र तट के किनारे तटीय पर्यावास और ठोस आमदनी के लिए मैनग्रोव वृक्षारोपण करना है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा छत्तीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला 2023 का उद्घाटन किया? आंसर है इसका ऑप्शन बी, हरियाणा के फरीदाबाद में। 3 से 19 फरवरी 2023 तक 36वें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का आयोजन हरियाणा के फरीदाबाद में आरंभ किया गया। इस बार मेले की थीम नॉर्थ ईस्ट रीजन की आठ स्टेट पर है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का महानिदेशक वर्तमान में कौन है? आंसर है option A, doctor Ajay Mathur. अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन 113 सदस्य और हस्ताक्षरकर्ता देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह दुनिया भर में ऊर्जा की पहुंच और सुरक्षा में सुधार के लिए सरकारों के साथ काम करता है। इसका मुख्यालय हरियाणा के गुरुग्राम में है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का महानिदेशक डॉक्टर अजय माथुर हैं। In the line of fire a memoir किसकी आत्मकथा है?
आंसर है ऑप्शन डी परवेज मुशर्रफ की। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ का निधन एक लंबी बीमारी के बाद दुबई के एक अस्पताल में हो गया। वे 79 ईयर के थे। जनरल मुशर्रफ वर्ष 2001 से 2008 तक पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे। जनरल मुशर्रफ का जन्म 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में हुआ था। किस देश के राष्ट्रपति ने फरवरी में आए महाविनाशकारी भूकंप के कारण आपातकाल की घोषणा की है? आंसर है ऑप्शन बी तुर्की। तुर्की में आए महाविनाशकारी भूकंप के कारण तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब आर्दोगन आर्दोआन ने आपातकाल की घोषणा की है। इस भूकंप के कारण कई हजारों लोगों की मौत हो गई। तुर्की में 6 फरवरी 2023 को रिक्टर स्केल पर 7.8, 7.6 और 6.0 की तीव्रता के लगातार तीन भूकंप दर्ज किए गए हैं। हाल ही में कौन सा दो देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य बना है? आंसर है ऑप्शन बी कांगो एवं ब्राजील। हाल ही में कांगो एवं ब्राजील अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्व पूर्ण सदस्य बन गया है। सॉरी, यहाँ पे पूर्ण होगा, पूर्ण सदस्य बन गया है। यह दुनिया भर में ऊर्जा की पहुंच और सुरक्षा में सुधार के लिए सरकारों के साथ काम करता है और पर्यावरण अनुकूल भविष्य में पहुंचने के एक अस्थायी तरीके के रूप में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देता है। ई ट्वेंटी ईंधन क्या है? आंसर है ऑप्शन सी रिफाइंड और मिक्स फ्यूल है। ई ट्वेंटी या इथेनॉल ट्वेंटी एक तरह का रिफाइंड और मिक्स फ्यूल है। इसमें 20 प्रतिशत एथेनॉल और 80 प्रतिशत पेट्रोल होता है। इसे पेट्रोल और इथेनॉल को मिलाकर बनाया जाता है। वर्तमान में भारत में इथेनॉल 10 का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें ईंधन में 10 फीसदी तक इथेनॉल को मिलाया जा रहा है। ई ट्वेंटी ईंधन के तहत पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल को मिलाया जाएगा। सरकार का लक्ष्य 2025 तक पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल सम्मिश्रण को पूर्ण रूप से हासिल करना है। नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2023 के संदर्भ में बहुआयामी निर्धनता के स्तर के घटते क्रम में राज्यों का कौन सा क्रम सही है? आंसर है ऑप्शन ए बिहार, झारखंड, मेघालय और उत्तर प्रदेश। नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2023 के उन्नीस उन्नीस इक्कीस में राज्यों में बहुआयामी निर्धनता का स्तर जो है बिहार में तैंतीस दशमलव सात छः प्रतिशत, झारखंड में अट्ठाईस दशमलव आठ एक प्रतिशत, मेघालय में सत्ताईस दशमलव सात नौ प्रतिशत और उत्तर प्रदेश में बाईस दशमलव नौ तीन प्रतिशत रहा। नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स कहाँ विकसित किया जा रहा है?
आंसर है ऑप्शन बी गुजरात लोथल में। केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण कर रहा है। इस परियोजना की आधारशिला प्रधानमंत्री ने वर्ष 2019 में रखी थी। यह भारत में अपनी तरह का पहला परिसर होगा। इस परिसर को एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया गया। यह सागरमाला योजना के तहत निर्मित मुख्य परियोजनाओं में से एक है। निम्नलिखित में से कौन पटना हाई कोर्ट के वर्तमान न्यायाधीश हैं? आंसर है option A justice K Vinod Chandran. Patna high court के वर्तमान न्यायाधीश चीफ जस्टिस के के विनोद चंद्रन हैं। 24 अप्रैल 2025 तक ये अपने पद पर बने रहेंगे। विदेश मंत्रालय की एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में कितने लोगों ने अपनी भारतीय भारतीय नागरिकता छोड़ी? आंसर है ऑप्शन सी दो लाख पच्चीस हजार छह सौ बीस लोगों ने। विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर के अनुसार वर्ष 2022 में दो लाख पच्चीस हजार छह सौ बीस लोगों ने अपनी भारतीय नागरिकता छोड़ दी। डॉक्टर जयशंकर ने राज्यसभा में एक लिखित उत्तर में यह जानकारी दी है। वर्ष 2020 में पचासी हजार से अधिक भारतीय नागरिकों तथा 2021 में एक लाख तिरसठ हजार से अधिक लोगों ने अपनी नागरिकता छोड़ी थी। तो ये थे आज तीसरे जो सीरीज़ है Current Affairs की, जो जो कि 69 bpsc CDPO या फिर ऑल पीसीएस के लिए चलाया जा रहा है, ये इसकी तीसरी वीडियो थी। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।